Namaskar Dosto, मैं Alpesh Joshi को फिर आपके बीच में एक नया एस्ट्रोलॉजी का टॉपिक लेकर आज की इस वीडियो में बात करेंगे planets in first house. कोई भी ग्रह प्रथम भाव में आके बैठेगा वो आपकी सेल्फ आइडेंटिटी को कैसे रिप्रेजेंट करेगा, आपके व्यवहार को कैसे रिप्रेजेंट करता है और आपका लाइफ का एक पर्पस भी वो बन जाता है कहीं ना कहीं। उधर ही आप उस चीज़ में कहीं ना कहीं खोए रहते हैं। मैं आपको बताने वाला हूँ, जैसे कि हम चालू करते हैं सन से। सन इन first house होगा तो ऐसा व्यक्ति आप देखना दोस्तों, ये अपने ऊपर काम बहुत करते हैं ऐसे लोग जीवन में, अपनी सेल्फ आइडेंटिटी को हमेशा प्रोटेक्ट करके रखना। सन इन first house, अपने ईगो का थोड़ा बहुत इनके अंदर आ जाता है एटीट्यूड कि अपनी ईगो को हाई रखना लाइफ में। और ऐसे लोग हमेशा जा भी जाएंगे ना तो वो अपने आप सेल्फ कह सकते हैं सेंटर ऑफ अट्रैक्शन बन जाते हैं। सन इन first house, अगर उच्च का सूर्य आ जाए, सिंह राशि का सूर्य आ जाए, यहाँ पर और भी चीज़ें डिपेंड करती हैं। सन first house वाले को आप देखना, ऐसे लोग सेंटर ऑफ अट्रैक्शन तो बन ही जाते हैं और ये लोग जहाँ भी जाएंगे वहाँ इनको फर्स्ट प्रायोरिटी चाहिए। अगर लोग इन्हें नहीं पूछेंगे तो इनके ईगो हर्ट होगा। अब जैसे यहाँ पर दोस्तों moon in first house हुआ, तो मून जब first house में आता है तो वो भी कहीं ना कहीं व्यक्ति को सेल्फ आइडेंटिटी को रिप्रेजेंट इस तरीके से कर सकता है कि व्यक्ति इमोशनली बहुत ज़्यादा अप एंड डाउन करेगा लाइफ में, फ्लक्चुएशंस बहुत होंगे उसकी बॉडी में। moon in first house व्यक्ति बहुत ज़्यादा आप देखना कि अगर उसके मन के मुताबिक काम नहीं होगा तो उसका दिल पे चोट लगेगी, और अगर उसके दिल पे चोट लगेगी तो वो लोगों से हट हो जाएगा। तो मून first house वाले की आइडेंटिटी है। मून first house वाला व्यक्ति दिल का बहुत साफ होगा, हमेशा मदद का करने के लिए तत्पर रहता है दूसरों की, no doubt. They are very good good looking peoples, no doubt. But कहीं ना कहीं कह सकते हैं moon in first house कहीं ना कहीं व्यक्ति को थोड़ा बहुत मूडी नेचर दे देता है, जिसके कारण कई बार व्यक्ति के मूडी नेचर के कारण खुद ही अपनी चीज़ें बिगाड़ लेता है। moon in first house वाले को मैंने ये भी देखा है दोस्तों कि ये व्यक्ति जीवन में यात्राएं बहुत करता है, ठीक है। और मून first house वाले की जो लाइफ में एक पर्पस बन जाता है वो कहीं ना कहीं अपने ऊपर ध्यान देना, ये व्यक्ति अपने ऊपर बहुत सेल्फ केयर करता है, self skin care, self care, ये मून first house वाला। venus in first house वाला ऐसा व्यक्ति बहुत सुंदर होगा अगर यहाँ पर जुपिटर एस्पेक्ट आ जाए, सन के साथ वीनस आ जाए। venus in first house वाला ब्यूटीफुल होता है, नो डाउट। ऐसे लोगों की आंखें बहुत सुंदर होती है। ऐसे लोग अपनी सेल्फ केयर बहुत करते हैं, अपनी स्किन का ध्यान रखना, अपने फूड्स, अपने हर चीज़ों का ध्यान रखना। वीनस first house वाले अपने ऊपर बहुत ध्यान देने वाले व्यक्ति होते हैं, इनकी सेल्फ आइडेंटिटी खुद ही बन जाते हैं। वीनस first house वाले व्यक्ति को अगर ब्यूटी के कॉम्प्लीमेंट्स नहीं मिले तो इनको हर्ट होता है बहुत, वीनस first house. अब दोस्तों यहाँ पर मैं आपको एक और चीज़ बताता हूँ, ये मैंने प्रैक्टिकली देखा है कि यहाँ पर अगर शनि आ जाए, सैटर्न first house, ये व्यक्ति को कहीं ना कहीं बदनाम जरूर कराता है जीवन में। अगर नेगेटिव हो जाए, शनि first house वाले व्यक्ति को ठोकर बहुत लगती है जीवन में, दूसरों से चोट खाना, धोखा मिलना। शनि first house वाला व्यक्ति no doubt they are very hard working peoples, but कहीं ना कहीं ये लोगों को कहीं ना कहीं चीट बहुत किए जाते हैं लोगों के द्वारा और ये लोग हर्ट बहुत हो जाते हैं जल्दी। शनि first house वाले व्यक्ति के अंदर आलसपन भी बहुत जल्दी आता है, धैर्यता की कई बार कमी भी देखी जा सकती है। शनि first house वाला व्यक्ति अब देखना, ऐसे व्यक्ति का लाइफ का पर्पस ही एक कर्म बन जाता है।
ऐसे लोग कई बार अपने ऊपर ध्यान भी नहीं दे पाते अपनी बॉडी की तरफ, क्योंकि काम करने में बहुत बिजी रहते हैं। Mars in first house, ऐसे व्यक्ति जिम करना, ये लोग बहुत ज़्यादा अपनी बॉडी केयर होते हैं, अपनी बॉडी पे बहुत ज़्यादा ध्यान रखते हैं, अपनी फिजिक को मेंटेन करके रखना इनके अंदर एक होती है। अगर ये लोग कहीं ना कहीं ऐसा होता है कि Mars in first house अगर ये थोड़ा और ज़्यादा नेगेटिव हो जाए मार्स फर्स्ट हाउस में, तो अगर इनका दिन लड़ाई के बिना कई बार गुजरता ही नहीं है, ठीक है। मार्स फर्स्ट हाउस वाले व्यक्ति का लाइफ का एक पर्पस ये बन जाता है कि वो व्यक्ति, ऐसे लोग मदद, मार्स फर्स्ट हाउस वाले व्यक्ति बहुत ज़्यादा you know बहुत ज़्यादा मददगार रहते हैं, हेल्पफुल होते हैं no doubt, but Mars in first house वाले के व्यक्ति के लाइफ का पर्पस बन जाता है गुस्सा। गुस्से के कारण ही ये लोग जीवन में बहुत ज़्यादा चीज़ें छूट जाती हैं इनके, इनके रिश्ते टूटना, इनके पैसे, हर चीज़ों के कारण, कारण इनका जीवन में जो होगा ना मार्स फर्स्ट हाउस वाला, जो भी इनको जीवन में दिक्कतें आई होंगी ना वो इनके गुस्से के कारण आई होगी। बुध मरकरी इन फर्स्ट हाउस, ये लोग इंटेलिजेंट होते हैं, पढ़े लिखे होते हैं, समझदार होते हैं, पढ़े लिखे भी नहीं होंगे तो समझदार होंगे, स्किल्स बहुत अच्छी होंगी इनके अंदर, ये लोग बहुत यंग दिखते हैं, इनकी स्किन, स्किन बहुत अच्छी होती है। अगर यहाँ पर मरकरी नेगेटिव ना हो तो मार्स के साथ वगैरह, केतु के साथ ना आए, राहु के साथ, तो थोड़ा बहुत इनकी आप देखेंगे स्किन्स बहुत अच्छी होती है, ये लोग यंग लगते हैं, इनकी हेयर कॉम्प्लेक्शंस, स्किन कॉम्प्लेक्शन बहुत अच्छी दिखती है। मरकरी फर्स्ट हाउस वाले के व्यक्ति का एक लाइफ का पर्पस ये बन जाता है कि वो व्यक्ति के अंदर एक ऐसी समझ पैदा कर देता है कि वो व्यक्ति पढ़ता जाता है, पढ़ता जाता है। ऐसे व्यक्ति को पढ़ना बहुत अच्छा लगता है, तो ये मरकरी फर्स्ट हाउस वाले व्यक्ति के अंदर पढ़ना बहुत अच्छा लगता है ऐसे लोगों को, चीज़ें पढ़ना, नॉवेल्स पढ़ना, ठीक है, किताबें पढ़ना, तो ये लोगों को पसंद होता है। जुपिटर इन फर्स्ट हाउस ऐसे वाले व्यक्ति के लाइफ का एक पर्पस बन जाता है कि वो व्यक्ति बहुत ज़्यादा विजडम वाला व्यक्ति हो जाता है, ठीक है। ऐसे व्यक्ति का पर्पस, दूसरों को गाइडेंस देना ऐसे व्यक्ति का लाइफ का एक पर्पस बन जाता है। ऐसे लोग खुद अपने लिए काम कर पाए नहीं कर पाए, खुद की लाइफ में कुछ कर पाए, पर दूसरों को गाइडेंस देकर उसका भला कर देंगे, क्योंकि जुपिटर इज़ अ ब्लेसिंग और वो फर्स्ट हाउस में आके बैठ गए, यानी कि आपके स्वयं के साथ आपकी ब्लेसिंग जुड़ गई। अगर आप किसी को कुछ देंगे तो वो उसको फल जाएगा। तो इन लोगों के साथ ये चीज़ होती है। जुपिटर फर्स्ट हाउस वाले व्यक्ति नो डाउट सेल्फ डेवलपमेंट खुद करते हैं अपनी लाइफ में, पर इनको चैलेंजेस बहुत आते हैं। पर ये लोग नाम अच्छा कमाते हैं, पर इनको थोड़ा स्टेबल होने में बहुत ज़्यादा दिक्कत आती है लाइफ में। राहु फर्स्ट हाउस वाला दोस्तों, ऐसे व्यक्ति को जीवन में, ऐसे व्यक्ति के लाइफ का एक ऑब्सेशन ही पर्पस बन जाता है, यानी व्यक्ति किसी से भी ऑब्सेस्ड हो जाता है जल्दी। राहु फर्स्ट हाउस वाले व्यक्ति थोड़े धोखेबाज हो जाते हैं अगर नेगेटिव हो जाए। राहु फर्स्ट हाउस वाला व्यक्ति नो डाउट बहुत अच्छा कलाकार होता है, बहुत ब्रिलियंट शार्प माइंडेड पर्सन होता है। केतु फर्स्ट हाउस वाला व्यक्ति इमोशनली धोखा खाएगा लोगों से, इमोशनली हर्ट होता है, क्योंकि केतु भी एक इमोशनल प्लेनेट है। केतु जब लगन में आता है ना तो ऐसा व्यक्ति खुद पे ध्यान नहीं दे पाता, अपने सेल्फ केयर नहीं कर पाते ऐसे लोग। इनका लाइफ का एक कुछ इनको पर्पस ही समझ में नहीं आता, मैं क्या कर रहा हूँ, कहाँ जा रहा हूँ, किस तरीके से चीज़ें कर रहा हूँ, तो भटकते बहुत है केतु फर्स्ट हाउस वाले। इसके ऊपर और भी टॉपिक होंगे दोस्तों फर्स्ट हाउस के ऊपर, आने वाली वीडियोज़ में बताएंगे। आपको वीडियो अच्छी लगी तो लाइक शेयर जरूर करना।